देशाज भारत के पूर्व राश्पती और शिक्षाविद दक्टर राधा क्रिश्टन जी को उनके जन्म दिवस पर आदरांजली दे रहा है और यह हमारा स्वभाग्य है कि हमारे वर्तमान राश्पती भी टीचर है उनका जीवन का प्रारंविक काल उन्होंने एक शिक्षक के रूप में काम किया और वो भी दूर सुर्व पूरिशा के इंटियर इलाके में और वहीं से उनकी जिन्गी हने एक प्रकारत हमारे लिए य तो यह और आपके लिए गर्व की बारत है तो कि आज जब देश आजहाती के अमरुत काल के अपने विराठ सपनों को साकार करने में जूट चुका है तब शिक्षा के खित में राधा कृष्ण जी के प्रयास हम सभी को प्रेजित करते हैं इस हवसर पर मैं राश्ट्री मैंने एक शिकोष्ण जे बात्चीत करने का मौका मिला सब अलग अलग भाषा बोलने वाले हैं अलग अलग प्रयूप करने वाले लोग हैं भाषा आपको अलग होगी खेत्र अलग होगा समशाएं अलग होगी लेकिन ये भी है कि इनके बीच में आप कितने ही कौन हो आप स विद्यार्शों के पती समर्पाण और यह समानता आपके अंदर जो सबसे बड़ी बात होती है और आपने देखा होगा जो सफल टीचर रहा होगा वो कभी भी बच्चे को यह नहीं कहता है कि चल यह तेरे बसका रोग नहीं है नहीं कहता है कि टीचर की सबसे बड़ी जो स्ट्रेंफ होती है वो पॉजिटिविटी होती है सकारात मक्ना कितना है बच्चा पढ़ने में लिखने में पूर हो अरे करो बेटे हो जाएगा अरे देखो बेटे करो देखो उसने किया तुम भी करो हो जाएगा यहने आप देखिए उसको पत पूरा हो सकता है तो में एक बार संकल्प लो लग जाओ आपने देखा होगा कि वो बच्चा सपनों को संकल्प में परिवर्तित कर देता है और टीचर ने जो रास्ता दिखाया है उसे वो सिद्ध करकर के रहता है यानि